साथियों उत्तरप्देश में मेरे आज के प्रवास के दौरान आज पुरवांचल को देश का एक बड़ा मेडिकल हब बनाने का कुरुसी से जुड़े शोद का महत्वपुर्ण सेंटन बनाने और यूपी के लगू उद्योंगों को मजबूत करने की दिशा में अनेक महत्वपुर्ण कदम उठाए जाएंगे थोड़ी देर पहले ही गाजीपुर में बनने वाले नए मेडिकल कॉलेज का सिलान्यास किया गया है आज यहाँ पुरवांचल और पूरे उत्तरप्रदेश का गवरो बढ़ाने वाला एक और पुन्यकार्य हुआ है पूरे देश के कौने कौने का यह गवरो बढ़ाने वाले आउसर है हर हिंदुस्तानी को अपना देश अपनी संस्कृती अपनी महाप्रोश उनकी वीर्ता का पुनह स्मरन कराने का एक पुन्यकार्याज यहां हुआ है महाराजा सुहल देव की शावरिय गाथा देश के लिए उनके योगदान को नमन करते हुए थोड़ी देर पहले उनकी स्मृति में पोस्टल स्टैम जारी किया गया है पांच रुपे की कीमत का ये डाग तिकट लाखों की संख्या में देश भर के पोस्टल अपिस के माध्यम से देश के गर गर पहुँचने वाला है महराजा सुहेल देव को उनके महानकारियों को हिंदुस्तान के हर कौने में हर घर में पहुँचाने का एक नम्बर प्रयास इस पोस्टल स्टैम के माध्यम से होने वाला है साथियों महराजा सुहेल देव देश के उन वीरों में रहे हैं जिनोंने मा भारती के सम्मान के लिए संगर्ष किया महराज सुहेल देव जैसे नायक जिन से हर वंचीत हर शोसीत प्रेणा लेता है उनका स्मरन भी तो सबका साथ सबका अविकास के मंत्र को और नई शक्ति देता है ऐसा कहते हैं कि जब महराज सुहन देव का राज था तो लोग घरों में ताला लगाने की भी जरूरत नहीं समझते थे अपने शाचन में उन्होंने लोगों के जीवन को आसान बनाने गरीबों को ससक्त करने के लिए अनेक कार्य किये उन्होंने सडके बनवाई बगीचे लगवाए पाट सालाएं खुलवाई मंदिरों की स्थापना की और अपने राज को बहुती सुन्दर रूप दिया जब विदेशी आकरांता ने भारत भूमी पराँक उठाई तो महराजा सुहेल देव उन महाविरों में थे जिनोंने उनका डट कर मुकाबला किया और दुष्मनों को परास्त किया उन्होंने आसपास के अन्य राजाओं को जोड कर ऐसी संग्यठन सक्ति उत्पन की कि दुष्मन उनके सामने तिक नहीं पाए महराजा सुहेल देव का जीवन एक बहतरीन योद्धा कुषल रन्दितिकार संग्यठन सक्ति के निर्माता ऐसी अनेक प्रेणा की वे मुर्ती रहे है वो सबको साथ लेकर चलते थे महराजा सुहेल देव सबके थे भाईयो भेनों देश के ऐसे वीर विरांगनाओं को जिने पहले की सरकारों ने एक प्रकार से भूला दिया मान नहीं दिया उनको नमन करना ये हमारी सरकार ने अपना दाईत्व समझा है हमने हमारी जिम्मेवारी समझी है भाईयो बैनों उत्तर प्रदेश के बहराई जन्पद में चितोरा जब भी हम महराजा सुहेल देव को याद करते हैं तो बहराई जन्पद के चितोरा को कभी भूल नहीं सकते वही धरती थी जहां महराजा ने आकरांताओं को समाप्त किया था परास्त किया था योगी जी की सरकार ने उस स्थान पर जहां महराजा सुहेल देव ने बव्वे विजय प्राप्त किया था और जिस महापुरुष को हजार साल तक बुला दिया गया था उनके समारक में उस विजय को याद करें आने वाली पीडिया इसके लिए एक भव्य समारक बनाने का भी आज उत्तरप्रदेश की सरकार ने फैसला किया है मैं उत्तरप्रदेश सरकार को राजा सुहल देव के समारक के लिए इस कलपना के लिए इतिहास को पुनर जिवित करने के लिए रदेपुर्वक बहुत बहुत बधाई देता हूँ और महराजा सुहल देव से प्रिणा लेने वाले हर किसी को देश के कौने कौने में प्रिणा मिलती रहे इसके लिए शुबकामना है देता हूँ ये भारतिय जन्ता पार्टी के गुवाई वाली केजर सरकार का द्रण निश्चे है कि जिनोंने भी भारत की रक्षा सुरक्षा भारत के सामाजिक जीवन को उपर उठाने में योगदान दिया है उनकी स्मृद्री को मिटने नहीं दिया जाएगा अपने इतिहास अपनी पुरातन संस्कृति के स्रवने इंप्रुष्ट्व पर दूल जमने नहीं दी जाएगी साथियों महराज सुहल देव जितने बड़े वीर थे उतने ही बड़े दयालू और सम्वेदन सील थे सम्वेदन सिल्टा के यही समस्कार हम सरकार में व्यवस्ता में लाने का बर्सक प्रयास कर रहे हैं केंदर और यूपी सरकार पूरी इमानदारी से यह प्रयास कर रही हैं कि गरीब पिछडे दलीत शोसीत बंचीत पिछडे हर प्रकार से समाज का यह तपका ससकत हो सामर्थवान हो अपने हकों को पाकर के रहे यह सपना लेकर के हम काम कर रहें उनकी आवाज व्यवास्ता तक आसानी से पहुंचे